आज मैं आपके लिए लेकर आया हूं Vivo Y02, जो कि अभी Vivo का सबसे लेटेस्ट मोबाइल फ़ोन है और Vivo का सबसे सस्ता फ़ोन भी हम इसको कह सकते हैं। और भाई साहब इसकी जो डिज़ाइनिंग वगैरह है ना, काफ़ी ज़्यादा यूनिक बनाई है आपकी बार Vivo ने, काफ़ी अलग है। पर क्या आपको पता है इसके अंदर जो Hidden Features मिलते हैं वो काफ़ी नेक्स्ट लेवल के हैं, काफ़ी ज़्यादा मज़ेदार हैं। हाँ मानता हूँ थोड़ी प्राइस कम है, पर अगर आप इसके Hidden Features जान लेते हो ना तो भाई साहब ये जो मोबाइल है कम से कम पंद्रह बीस हज़ार रुपये वाले मोबाइल्स को भी टक्कर दे सकता है। तो यार अगर आप ये मोबाइल फ़ोन खरीदने की सोच रहे हो या फिर खरीद चुके हो तो यार ये वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है। और अगर आपने खरीद लिया या फिर खरीदने की सोच भी रहे हो तो यहाँ पे we products के अंदर जाकर देख सकते हो कि अभी इसकी क्या प्राइस है। तो बिना किसी टाइम वेस्ट के आपको बताते हैं काफ़ी सारे Hidden Features. तो सबसे पहले हिडन फीचर के लिए आपको सिंपली जाना होगा सेटिंग्स के अंदर एंड यहाँ पर आपको मैं बताने वाला हूँ जैसे कि आपने आवाज़ को पूरी बढ़ा रखा है, ठीक है ना, पर आपको लगता है कि यार आवाज़ थोड़ी कम है, मतलब आवाज़ और भी इसकी ज़्यादा होनी चाहिए थी, तो आपको क्या करना है, यहाँ पे साउंड के ऊपर क्लिक करना है एंड यहाँ पे सबसे नीचे जाना है और यहाँ पर आपको दिख रहा होगा ईयर कस्टमाइज साउंड इफेक्ट्स, इसके ऊपर आपको क्लिक कर लेना है और इसको यहाँ पे ऑन कर लेना है, ठीक है ना। अब यहाँ पे है कि अंडर थर्टी ईयर ओल्ड, इसका मतलब है कि आप तीस साल के नीचे हो। हाँ मुझे भी पता है आप तीस साल के नीचे ही होंगे, पर आपको क्या कर लेना है, यहाँ पे अबाउट सिक्सटी ईयर ओल्ड कर लेना है, यानी कि आपको यहाँ पे बूढ़ा बनना पड़ेगा, मोबाइल की नज़र में आपको थोड़ा सा बूढ़ा बनना पड़ेगा। अब मोबाइल को लगेगा कि यार आप साठ साल के ऊपर हो, तो ये जो आपको मतलब म्यूजिक वगैरह की अगर मूवीज देखते हो या फिर आपके पास कोई भी कॉल आती है तो आपके पास हर जो साउंड आएगी वो काफ़ी लाउड आएगी, बहुत ही ज़्यादा तेज आएगी। आप इसको एक बार ज़रूर ट्राई कर सकते हो अगर आपको लगता है कि आपके मतलब मोबाइल की आवाज़ थोड़ी कम है। तो चलिए अब मैं आपको बता देता हूं कि आप चाहते हो कि जो नीचे के बटन्स आपको दिखाई दे रहे हैं ना, इनको आपको हाइड करना है, एकदम आईफोन की तरह अपने मोबाइल को बनाना है। मतलब यहाँ से बैक वगैरह फिर कैसे जाना है, काफ़ी मजा आता है बैक वगैरह जाओगे तो ये सब कुछ कैसे कर सकते हो, उसके लिए आपको जाना होगा फिर से सेटिंग्स के अंदर एंड सबसे नीचे जाना है। ये देखिए सिस्टम का ऑप्शन मिल जाता है, सिस्टम के ऊपर क्लिक करना है और यहाँ पर देखिए सिस्टम नेविगेशन का ऑप्शन मिलता है एंड यहाँ पे इसके ऊपर क्लिक करने के बाद ये देखिए गेस्चर नेविगेशन, इसके ऊपर आपको क्लिक कर लेना है। और अब ये देखिए नीचे के जो बटन्स हैं वो हाइड हो चुके हैं। अब अगर आपको बैक वगैरह जाना है ना तो सिंपली ऐसे करोगे बैक चला जाएगा, इधर से करोगे तो भी बैक चला जाएगा। और आपको होम स्क्रीन पे जाना है तो ऐसे करोगे होम स्क्रीन पे चले जाओगे। और जो रिसेंट ऐप्स वगैरह देखने हैं तो ऐसे करके रखना है आपको, ये जो रिसेंट ऐप्स आ जाएंगे ये देखिए। तो काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे मज़ा आता है ऐसे बैक वगैरह जाते हैं। तो आपको बटन्स नहीं रखने तो बटन यहाँ पे हटा सकते हो और फिर से बटन करने हैं तो यहीं पर सिस्टम के अंदर जाकर सिस्टम नेविगेशन के अंदर जाकर यहाँ पे थ्री बटन भी कर सकते हो और बटन को लेफ्ट राइट के अंदर भी कर सकते हो। जैसे कि अभी लेफ्ट क्या है, लेफ्ट के अंदर है जो बैक बटन है, आप राइट हैंड है तो, तो यहाँ पे राइट हैंड से कर लीजिए। देखिए बैक बटन वगैरह राइट हैंड के अंदर आ चुके हैं। और यहीं पर मैं आपको एक चीज़ और ऐड कर देता हूँ, जैसे कि आप अपने मोबाइल को फॉर्मेट करना चाहते हो, हार्ड रीसेट करना चाहते हो, सब कुछ डिलीट करना चाहते हो, तो यहाँ पे रीसेट के ऑप्शन पे जाइए, इरेज ऑल डाटा पे जाइए एंड यहाँ से इरेज ऑल डाटा करोगे तो आपका मोबाइल फॉर्मेट हो जाएगा, यानी कि सब कुछ डिलीट हो जाएगा। तो चलिए अब मैं आपको थोड़ा कैमराज के फीचर बता देता हूँ। कैमरा के अंदर आपको क्या-क्या ऑप्शंस मिलते हैं। तो यहाँ पे कैमरा के अंदर जाना है और यहाँ पे देखिए जो नॉर्मल फोटो है, यहाँ पे नॉर्मल फोटो ले सकते हो। और ये देखिए यहाँ पे लेंस दिख रहा होगा आपको, इसके ऊपर क्लिक करोगे ना तो यहाँ पे बोके का ऑप्शन आ जाएगा, यानी कि आप चाहते हो कि पीछे सब कुछ ब्लर हो जाए, मतलब आपने देखा होगा काफी लोगों के मोबाइल के अंदर पीछे सब कुछ ब्लर हो जाता है और यहाँ पर उसकी फोटो काफी अच्छी आती है। तो यहाँ पे इसके ऊपर करोगे तो आपके बोके का ऑप्शन मिल जाएगा, काफी अच्छी फोटोज आती है। और ब्यूटी यहाँ पर आपके काफी गोरा चिट्टा दिखने वाला है, अगर आपको थोड़ा गोरा दिखना है तो यहाँ पे ब्यूटी के ऊपर जाना है, यहाँ पर आप काफी गोरे चिट्टे दिखने वाले हो। और यहाँ पे जूम का बता देता हूँ कि आप कितना जूम कर सकते हो। देखिए फोर एक्स तक इसके अंदर जूम कर सकते हो और यहाँ पे काफी अच्छी वीडियोस भी आप बना सकते हो और टाइम लैप्स का भी ऑप्शन मिल जाता है, यहाँ पे टाइम लैप्स भी आप बना पाओगे। तो चलिए दोस्तों अब मैं आपको बताता हूं कि आप चाहते हो कि ऊपर बैटरी के परसेंटेज वगैरह शो होने चाहिए और भी यहाँ पे काफ़ी सारी चीज़ें बताता हूं। तो इसके लिए आपको जाना होगा फिर से सेटिंग्स के अंदर और यहाँ पे देखिए दिख रहा होगा डिस्प्ले एंड ब्राइटनेस, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। और यहाँ पर मैं कुछ चीज़ें आपको बताता हूँ जो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। ये देखिए अडेप्टिव ब्राइटनेस, यानी कि आपकी जो ब्राइटनेस है कम ज़्यादा हो जाएगी, आप धूप या छाँव में जाओगे। पर दोस्तों इसका एक नुकसान है, इससे बैटरी थोड़ी ड्रेन ज़्यादा होती है। अगर आपको लगता है कि यार हमारा मोबाइल जो है बैटरी बहुत ही जल्दी मतलब खत्म हो जाती है, तो आप इसको एक बार बंद करके ट्राई, आप जरूर ट्राई करिए, इससे काफ़ी ज़्यादा फर्क पड़ता है। और आप अगर मोबाइल के अंदर ज़्यादा चैटिंग वगैरह करते हो, बुक्स वगैरह पढ़ते हो, तो यहाँ पे आई प्रोटेक्शन को जरूर ऑन कर लेना है, इससे आपकी जो आंखें हैं ना वो खराब नहीं होंगी। तो इसको एक बार ज़रूर ट्राई करना। और अगर आप नाइट में मोबाइल को ज़्यादा यूज़ करते हो तो यहाँ पे डार्क थीम का ऑप्शन मिल जाता है, डार्क थीम को ज़रूर ऑन कर दीजिए। देखिए पूरा मोबाइल ब्लैक हो चुका है, आप कहीं भी जाकर देखिए पूरा मोबाइल यहाँ पे ब्लैक ब्लैक सा दिखता है, तो काफ़ी अच्छा भी लगता है। तो यहाँ पे आप डार्क थीम भी आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो नाइट के अंदर, और डे के अंदर आप वापस यहाँ पे लाइट मोड कर लीजिए। और यहीं पर मैं आपको दिखाता हूँ, जैसे कि ये देखिए नीचे जाना है, कलर यहाँ पे एडजस्ट कर सकते हो, अपनी जो स्क्रीन है उसका अलग अलग कलर कर सकते हो। फॉन्ट एंड डिस्प्ले, फॉन्ट जो आपकी दिख रही होगी इसकी साइज को बड़ा या छोटा करना वो यहाँ से कर सकते हो। फॉन्ट की स्टाइल को भी चेंज कर सकते हो, यहाँ पे काफ़ी अच्छी अच्छी आपको स्टाइल्स मिल जाती है। यहाँ पे एग्री करके डाउनलोड कर लेनी है, यहाँ पे फ्री की जो फॉन्ट्स आती है उनको डाउनलोड कर लेना है, वो काफ़ी अच्छा है। अब यहाँ पे देखिए स्टेटस बार, स्टेटस बार के ऊपर जाना है, बैटरी के परसेंटेज ये देखिए ऊपर 54% है, तो यहाँ पे परसेंटेज शो होने लग चुके हैं। Display real time network speed, यानी कि आपकी जो इंटरनेट की स्पीड कितनी एमबी पर सेकंड चल रही है वो आपको ऊपर देखना है। तो यहाँ पे सिर्फ इसको ऑन करना है और ऊपर आप देख पाओगे कि हमारी जो इंटरनेट की स्पीड है कितनी एमबी पर सेकंड चल रही है। तो चलिए दोस्तों अब मैं आपको बताता हूं कि यहाँ पे देख पा रहे होंगे hot apps and hot games, और ये डिलीट भी नहीं होते। देखिए यहाँ पर भी आपको दिख जाएंगे hot apps and hot games. आप चाहते हो कि यार मुझे इनको हटाना है, यार मोबाइल के अंदर इतने अच्छे नहीं लगते, तो आप कैसे इनको हटा सकते हो। इसके लिए आपको सिंपली ऐसे स्क्रीन के ऊपर टैप करके रखना है, होम सेटिंग्स के अंदर जाना है और ये देख पा रहे होंगे ऐप रिकमेंड है, इसको यहाँ पे ऑफ कर लेना है। अब आपको बैक जाता है, ये देखिए यहाँ पे हाइड हो चुके हैं, यहाँ पर भी आपको नहीं देखने को मिलेंगे, तो आपको ये अच्छे नहीं लगते हैं तो कुछ इस तरह से आप इनको हटा सकते हो।
तो चलिए अब मैं आपको बताता हूं कि आप चाहते हो कि यार मैं मोबाइल के अंदर मतलब पूरे दिन में क्या-क्या चलाता हूं, कौन-कौन से ऐप्स मैं ओपन करता हूं, कितना टाइम देता हूं मैं ऐप्स को, या फिर आपके कितने नोटिफिकेशंस आते हैं पूरे दिन में, या फिर आपके मोबाइल का लॉक जो खोलते हो वो कितनी बार खोलते हो, और एक दिन का नहीं पूरे एक महीने का अगर जानना चाहते हो तो आपके मोबाइल के अंदर सब कुछ मौजूद रहता है। तो इसके लिए आपको सिंपली सेटिंग्स के अंदर जाना होगा एंड यहाँ पे नीचे जाना है, देखिए digital wellbeing and parental control, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है, शो your data के ऊपर जाना है और यहाँ पर देख सकते हो सिर्फ मैंने अभी एक बार अनलॉक किया है, सिर्फ एक नोटिफिकेशन है क्योंकि मोबाइल अभी नया है और यहाँ पर पाँच मिनट के लिए मैंने अभी मोबाइल को यूज़ किया है। तो आप अपने मोबाइल के अंदर जाकर ज़रूर देखिए कि आपका मतलब कितना दिन में आप कितना टाइम अपने मोबाइल को देते हो, और यहाँ पर यह भी बताएगा कि आपने क्या-क्या यूज़ किया, जैसे कि मैंने कैमरा ओपन यूज़ किया है, सेटिंग यूज़ किया है। तो आप भी अपने मोबाइल के अंदर जाकर ज़रूर देखिए कि आपका जो कीमती समय है आप कहाँ पर बिता रहे हो। तो चलिए अब मैं आपको बताता हूं कि आप चाहते हो कि जैसे कि लॉक स्क्रीन है ना, इसके ऊपर आप यहाँ पे अपना नाम लिखना चाहते हो, कुछ भी लिखना चाहते हो, अपनी गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड किसी का भी नाम लिखना चाहते हो तो कैसे लिख सकते हो, इसके लिए मैं आपको बताता हूँ। जैसे कि आपको सेटिंग्स के अंदर आए, ठीक है ना। अब यहाँ पे देखिए lock screen and wallpaper and यहाँ पे लॉक स्क्रीन सेटिंग्स के अंदर जाना है और ये देखिए add text on lock screen. अब यहाँ पे क्या होगा दोस्तों, यहाँ पर आप किसी का भी नंबर लिख सकते हो। जैसे कि मैं आपको एग्जांपल के लिए सब्सक्राइब लिख के दिखाता हूँ, क्योंकि आप ऐसे तो सब्सक्राइब करना भूल जाते हो तो आपको लिख लिख के याद दिलाना पड़ता है। देखिए मैंने सब्सक्राइब लिखा है और ये देखिए यहाँ पे सब्सक्राइब आपको शो हो रहा है। यहाँ पर आप कुछ भी नेम लिख सकते हो। सब्सक्राइब तो मैंने इसलिए लिखा है ताकि आप सब्सक्राइब कर लो, चैनल को भूलो ना। तो यहाँ पे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। और यहाँ पर मैं एक चीज़ आपके लिए बताता हूँ जो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी हो सकती है फ्यूचर के अंदर। जैसे कि आपको क्या कर लेना है, यहाँ पे अपने दोस्त या अपने मतलब फैमिली मेम्बर के किसी के भी नंबर लिख देने हैं, ताकि बाई चांस कभी आपका मोबाइल गुम हो जाए तो अगला वाला आपकी लॉक स्क्रीन के ऊपर देखकर आपके मतलब कॉल करके बता दे कि भाई आपका मोबाइल हमारे पास है। तो यहाँ पर नंबर लिख दीजिए, वैसे आपकी मर्जी, आप जो भी लिखना चाहो लिख सकते हो। तो चलिए अब मैं आपको कुछ स्क्रीनशॉट से रिलेटेड बताता हूं। जैसे कि आप पावर बटन और वॉल्यूम डाउन बटन से तो आप स्क्रीनशॉट ले सकते हो। इसी के साथ आप जैसे कि आपको सिंपली ऐसे करना है, स्क्रीनशॉट आपके आ जाएगा, मैं दिखाता हूं आपको। अगर पहली बार ले रहे हो तो कुछ इस तरह से आएगा। और ये देखिए लॉन्ग स्क्रीनशॉट के ऊपर प्रेस करना है और यहाँ पर आप एक लंबा स्क्रीनशॉट ले सकते हो। आपको जितना भी लंबा स्क्रीनशॉट लेना है ना, तो ये देखिए एक ही फोटो के अंदर आप काफ़ी लंबा स्क्रीनशॉट ले सकते हो। देखिए लोडिंग हो रहा है, आपको जितना भी लंबा स्क्रीनशॉट लेना है वो यहाँ पे ले सकते हो। ये देखिए मैं दिखाता हूँ आपको। ये देखिए मैंने एक फोटो के अंदर इतना लंबा स्क्रीनशॉट ले लिया है, मैं दिखा देता हूँ आपको। ये देखिए, ये देखिए अगर आपको कोई लंबा स्क्रीनशॉट लेना है तो एक फोटो के अंदर आप आसानी से स्क्रीनशॉट ले सकते हो। और भी अगर इसको लंबा करना चाहो तो कर सकते हो। मैंने तो यहाँ पे नॉर्मल इसको इतना किया है, तो आप अपनी मर्जी से इसको ले सकते हो जितना भी आपको लंबा करना है। तो चलिए अब मैं आपको बताता हूं कि आपने देखा होगा काफ़ी लोग क्या करते हैं, इसे डबल टैप करते हैं तो उनका मोबाइल ऑफ हो जाता है, डबल टैप करते हैं उनका मोबाइल ऑन हो जाता है। तो ये सब कुछ आपके मोबाइल के अंदर कैसे हो सकता है, इसके लिए आपको सिंपली जाना होगा सेटिंग्स के अंदर और यहाँ पे नीचे जाओगे ना तो ये देखिए यहाँ पे शॉर्टकट एंड एसेसिबिलिटी का ऑप्शन मिल जाएगा, स्मार्ट मोशन के अंदर जाना है और ये देखिए स्मार्ट स्क्रीन ऑन ऑफ है ना, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। अब इन तीनों को ऑन कर लेना है। अब ये जो रेस्ट हुए कि ये क्या है मैं आपको बताऊँ, ये तो डबल टैप मतलब हम करेंगे तो ओपन हो जाएगा, डबल टैप करेंगे तो ऑफ हो जाएगा। पर जो रेस्ट हुए कि ये भी काफ़ी ज़्यादा फायदेमंद है, इसका मैं मतलब बताऊंगा। अभी देखिए डबल टैप करोगे आप स्क्रीन ऑफ हो चुकी है, डबल टैप करोगे स्क्रीन ऑन हो चुकी है। ये देखिए अब आपको क्या करना है, जो रेस्ट हुए ना वो मैं बताता हूँ। जैसे कि आपका मोबाइल ऐसे पड़ा है, ठीक है ना, आपको सिंपली ऐसे इसको उठाना है, ठीक है। अब जैसे ही आपने उठाया और आपकी जो स्क्रीन है ऑन हो चुकी है, टाइम वगैरह देख सकते हो। अगर आपको टाइम वगैरह देखना है तो यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा यूजफुल हो सकता है। आपको पावर बटन वगैरह कुछ भी प्रेस नहीं करना, बस मोबाइल को उठाना है और आपको यहाँ पे टाइम वगैरह सब कुछ शो हो जाएगा। और यहाँ पर स्मार्ट मोशन के अंदर ही आपको shake to turn on the flash light, मतलब इसको ऑन करते हो और अपने मोबाइल को ऐसे हिलाओगे ना तो यहाँ पे जो आपके पीछे की फ्लैश लाइट है वो ऑटोमेटिक ऑन हो जाएगी। तो ये आपको अगर पसंद आता है तो ऑन कर लीजिए, नहीं तो आप इसको ऑफ भी रख सकते हो। तो चलिए अब मैं आपको एक मज़ेदार ट्रिक बताता हूँ। जैसे कि आपका कोई दोस्त है, वो आपसे मोबाइल मांगता है कि भाई यार मुझे सिर्फ कॉल करनी है और कुछ नहीं करना, पर आपको शक है कि यार ये कॉल का बोलकर कुछ मेरी पर्सनल चीज़ें ना देख ले, मेरी मतलब जैसे यूट्यूब ओपन ना कर ले, मेरी गैलरी ओपन ना कर ले। अगर आपको ये सब कुछ पता चलाना है तो मैं आपको एक बहुत ही अच्छी ट्रिक बताता हूँ। जैसे कि आपको जाना होगा सेटिंग्स के अंदर और सेटिंग्स के अंदर यहाँ पे देखिए और ये देखिए नीचे जाना है और यहाँ पर आपको दिख जाएगा सिक्योरिटी का ऑप्शन, जहाँ पर आप पासवर्ड लगा सकते हो और फेस लॉक लगा सकते हो। यहाँ से फेस लॉक इजीली लग जाएगा। तो यहाँ पर देखिए ए पिनिंग का ऑप्शन आपको मिल जाएगा, यहाँ पे इसको ऑन करना है, इसको ओके कर लेना है। अब यहाँ पे क्या मतलब है, जैसे किसी ने कॉल के लिए मंगा उसको कॉल खोल के रिसेंट ऐप्स पे जाना है, यहाँ पे क्लिक करना है, इसको पिन कर देना है, ठीक है। अब ये पिन हो चुका है। अब यहाँ पे इसको कितना भी चला लो, जितना चलाना चाहो चला सकते हो, पर बाहर नहीं जा सकते इसके। देखिए किसी भी बटन को प्रेस कर लीजिए, आप बाहर नहीं जा सकते। पर अगर आपको अनपिन करना है तो back button and recent apps को यहाँ पे साथ में प्रेस करके रखना है, ये अनपिन हो जाएगा। ये देखिए आप बाहर जा सकते हो। तो आप सोच रहे होंगे ऐसे तो यार कोई भी कर लेगा। तो दोस्तों अगर आपने मोबाइल के लॉक लगा रखा है ना, तो जब तक आप उस लॉक को नहीं खोलोगे तब तक इस ऐप को अनपिन नहीं कर पाओगे। और अगर लॉक नहीं लगा रखा है तो यहाँ से आप लॉक लगा भी सकते हो। देखिए लॉक का ऑप्शन मिल जाता है, यहाँ पे लॉक लगा लीजिए। आपको यहाँ पे फेस लॉक जो भी लगाना है वो लॉक लगा लीजिए, ताकि मतलब आप जब तक लॉक ना खोलो तब तक अगले वाले को यहाँ पे अनपिन ना कर पाए। तो यार इतना अच्छा फीचर आपको मैंने बताया, तो यार वीडियो को लाइक तो बनता ही है। तो चलिए दोस्तों और भी आपको मैं कुछ मजेदार चीजें बताता हूं। इसके लिए आपको सेटिंग्स के अंदर जाना होगा और यहाँ पे देखिए डायनेमिक इफेक्ट्स का ऑप्शन मिल जाता है। और यहाँ पर देखिए unlock and enter home screen के अंदर जाना है। और यहाँ पे जैसे कि आप मतलब मोबाइल को अनलॉक करके होम स्क्रीन पे आते हो ना तो एकदम नॉर्मल सा होता है, इतना मजा नहीं आता। तो यहाँ पर देखिए आप कुछ इस तरह से कर सकते हो। ये देखिए काफी मजा आता है जब भी आप होम स्क्रीन के अंदर आओगे, काफी मजा आएगा। यहाँ से अप्लाई कर लेना है। और यहाँ पे जैसे बैक जाओगे ना तो यहाँ पे देखिए फेशियल रिकॉग्नाइजेशन। अब यहाँ पे जब भी आप फेस अनलॉक करते हो तो यहाँ पर मतलब ये लॉक का लोगो आता है, मतलब यहाँ पे लॉक शो होता है। आप जब भी फेस को अनलॉक करते हो तो यार यहाँ पे फेस लॉक मतलब पहले से जिंदगी यार लॉक हो रखी है और यहाँ पे सुबह उठते लोग देखते हैं तो क्यों ना यहाँ पे स्माइल करते हैं, काफी मजा आता है स्माइल यहाँ पे सुबह सुबह देखोगे, या फिर अपनी मर्जी से और भी कुछ कर सकते हो। देखिए जो भी आपको अच्छा लगता है वो यहाँ पे अप्लाई कर लेना है। आप अपनी मर्जी से इन चीज़ों को कस्टमाइज कर पाओगे। और अगर बैक जाओगे ना तो यहाँ पे चार्जिंग एनिमेशन का भी ऑप्शन मिल जाता है, यानी कि जब आप अपने मोबाइल को चार्ज लगाते हो तो यहाँ पर देखिए कुछ इस तरह से आता होगा, तो आप इसको भी चेंज कर सकते हो, कुछ इस तरह से कर लीजिए या फिर ऐसे करना चाहो तो ऐसे भी कर सकते हो। तो जो भी आपको अच्छा लगता है वो यहाँ पे ईजिली अप्लाई कर सकते हो। तो चलिए दोस्तों अब मैं आपको बताता हूं कि आप चाहते हो कि मुझे किसी ऐप के लॉक लगाना है या फिर किसी ऐप को ही आपको हाइड करना है तो कैसे कर पाओगे। इसके लिए भी आपको जाना होगा सेटिंग्स के अंदर और यहाँ पर देखिए कि मैं दिखाता हूँ, यहाँ पे ये देखिए सिक्योरिटी इसके अंदर जाना है और यहाँ पर आपको प्राइवेसी एंड इसके ऊपर जाना है। अब यहाँ पर आप लॉक लगा सकते हो, जो भी आपको लॉक लगाना है वो यहाँ पर लॉक लगा सकते हो। ये देखिए कुछ भी लगा लीजिए, आपकी जो मर्जी हो वो लगा सकते हो। अब यहाँ पे देखिए ऐप हाइड कर सकते हो और ये देखिए किसी ऐप के लॉक लगाना चाहो तो लॉक लगा सकते हो, या फिर किसी ऐप को हाइड करना है तो ऐप को हाइड भी कर सकते हो। यहाँ पे जो भी आपको लॉक लगाना लेना है जो लॉक यहाँ पे लगा सकते हो, जो भी आपको याद रह सकता है वो लॉक यहाँ पे लगा लीजिए। तो ये भी काफ़ी अच्छा ऑप्शन मिल जाता है आपको किसी भी ऐप के लॉक लगाने के लिए, किसी भी ऐप को हाइड करने के लिए काफ़ी अच्छा ऑप्शन इसके अंदर मिल जाता है। आपको कोई भी दूसरा ऐप बाहर से डाउनलोड करना नहीं पड़ेगा। तो चलिए दोस्तों अब मैं आपको एक मज़ेदार ट्रिक बताता हूं। जैसे कि आपके ऊपर कोई भी नोटिफिकेशन आता है तो आप यहां से क्लियर कर देते हो तो वो क्लियर हो जाती है, पर आप चाहते हो कि यार मैं एक महीने के बाद जाकर देखूं कि यार मेरे पास इसका मैसेज कब आया था, व्हाट्सअप, इंस्टाग्राम, फेसबुक या फिर यूट्यूब से, या फिर किसी ने फ़ोन पे किया हो, तो कोई भी नोटिफिकेशन आप अगर आपको जानना है ना तो आप एक महीना दो महीना बाद भी जाकर देख सकते हो कि किस टाइम क्या नोटिफिकेशन आया था। पर इसके लिए आपको एक सेटिंग को ऑन करना रहता है, उसके लिए जाना होगा सेटिंग्स के अंदर और यहाँ पे देखिए नीचे जाएंगे, यहाँ पे नोटिफिकेशन का ऑप्शन मिल जाएगा एंड यहाँ पर आपको नोटिफिकेशन हिस्ट्री का ऑप्शन मिल जाएगा, इसको ऑन कर लेना है। अब एग्जांपल के लिए मैं आपको बताता हूँ, जैसे कि मैं यहाँ पे क्लियर ऑल कर देता हूँ, ठीक है ना। ऊपर जो नोटिफिकेशन आया हुआ था यहाँ पे वापस आओगे, ये देखिए जो नोटिफिकेशन आया हुआ था वो यहाँ पर शो हो चुका है। तो आप कभी भी आकर इसको देख सकते हो कि यार मेरे पास किसने कब मैसेज किया था, तो ये आपके फ्यूचर के अंदर काफ़ी ज़्यादा यूजफुल हो सकता है। तो यार दोस्तों वीडियो काफ़ी लंबी हो चुकी है, इसलिए मैं वीडियो को यहीं पर समाप्त करना चाहूँगा। अगर आपको Vivo Y02 के और भी Hidden Features जानने हैं तो आप मुझे कमेंट करके बता दीजिए, मैं आपके लिए अलग से वीडियो और बना दूंगा। और दोस्तों अगर वीडियो अच्छी लगी तो यार लाइक जरूर कर देना। और Vivo Y02 से रिलेटेड आपका कोई भी सवाल हो तो आप मुझे कमेंट या डिस्क्रिप्शन में मेरे इंस्टाग्राम की लिंक मिल जाएगी, आप मुझे पूछ सकते हो। और अगर चैनल पर आज पहली बार आए हो तो यार चैनल को SUBSCRIBE करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लेना, क्योंकि मैं ऐसे ही यूजफुल वीडियोस हमारे चैनल पर हर दिन लाता रहता हूं। तो मिलते हैं ऐसे किसी नई वीडियो के अंदर, तब तक के लिए बाय बाय।